Hello and welcome to my YouTube channel I am RJ Rahul और आप देख रहे हैं इस वक्त Youngistan by RJ Rahul. So without wasting any time आपको बता दूं कि this is an comparison video और इस वीडियो में I will be comparing three lenses basically. One is kit lens, other is zoom lens और तीसरा है प्राइम लेंस। जो कैमरा मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ it is Canon two hundred D Mark two और जो mic you know I am using right now it is a wide mic जो कि बोया का है। I purchased it in round about I think नौ सौ से हज़ार रुपये में ऑनलाइन परचेज़ किया था, बट then exact price मुझे भी याद नहीं है इसका। इसमें आपको मैं दिखाऊंगा बेसिकली अगर आप vlogging करना चाहते हैं या फिर आप पिक्चर क्लिक करना चाहते हैं तो आपके लिए कौन सा लेंस जो है वो बेस्ट रहने वाला है, कि आपको इन्वेस्ट करना चाहिए किसी और लेंस में या फिर नहीं करना चाहिए। So this is basically kit lens जिसे दुनिया बहुत ज़्यादा you know धुतकारती है, कहती है कि भाई ये लेंस बेकार है, but I don't think so कि ये लेंस बेकार है। आप जो वीडियो देख रहे हैं which is not in four K, one zero eight zero P में है ये और अच्छा शूट करता है, बैकग्राउंड भी अच्छी आ रही है और कैमरा से मैं ज़्यादा दूर भी नहीं खड़ा हूँ, ऑलमोस्ट पास में ही खड़ा हूँ। 1855 किट लेंस है ये और अगर मैं इसको थोड़ा जूम करने की कोशिश करूँ, यहाँ से जूम भी हो जाता है। और Canon two hundred D Mark two की एक चीज़ अच्छी है कि you know ये फोकस बनाए रखता है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा because unfortunately camera lens जो है वो गिर गया था, मुझसे नहीं मेरे दोस्त से। Anyways, so I will be changing this lens very soon. So ये है Canon 1855 kit lens से जो आप देख रहे हैं। ज़्यादा दूर जाऊंगा तो भी आवाज़ अच्छी आएगी because I am using Boya mic, जो कि लेंस जो है वो ज़्यादा दूर तक जाता है। सो 1855 कैमरा के पास खड़े रह के vlogging करना चाहते हैं, it is cool. आप कहीं भी you know with that gorilla tripod जो कि मैंने इस टाइम यूज़ करा हुआ है, आप कहीं पर भी जाकर vlogging कर सकते हैं, it is easy to use. हाँ, uh, जो नाइट फोटोग्राफी है वो इससे थोड़ी मुश्किल हो जाती है because of its F aperture, because four to five point six है, जैसे कि ज़्यादा लाइट जो है वो लेंस में नहीं आती है। इसके बाद you know I will be using Canon 55 250 mm lens. अब वो जो लेंस है उस पर you know अभी आपको ज़्यादा ब्लर नहीं दिख रहा होगा बैकग्राउंड में, बट जैसे ही you know I will be switching over to 55 250 mm lens, you will see a drastic change. आपको ज़्यादा ब्लर दिखने वाला है, बट then मैं थोड़ा क्रॉप हो जाऊँगा, मैं यहाँ पर खड़े रह के शूट नहीं कर पाऊँगा, मुझे और ज़्यादा पीछे जाना पड़ेगा because it is a zoom lens. But जो व्यू है, एंगल जो है वो अच्छा लगता है। अभी आप मुझे देख रहे हैं, I am looking like normal, you know normal उसके बाद भी रहूँगा ही, I will not be changing myself, but जो व्यू है जिसे हम लैंडस्केप व्यू कहते हैं वो एक अच्छा आपको दिखने वाला है with proper bokeh effect. So let's switch over to 55 250 mm lens and let's go.
पहले मैं 1855 से यहाँ पर खड़े होकर शूट कर रहा था but as I told you it's a zoom lens तो मुझे यहाँ पर रहकर शूट करना पड़ेगा। लेकिन वो जो बोके इफेक्ट आप देख रहे हैं इस वक्त it's all blurred here वो ज़्यादा अच्छा दिखता है as compare to 1855 kit lens लेकिन आपको बहुत ज़्यादा दूर रहना पड़ता है। सो, उसके लिए आपको थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है आपको एक माइक परचेज़ करना पड़ता है। I recommend you people कि आप बोया का माइक परचेज़ कर लीजिए। अच्छी आवाज़ आ रही है मैं और ज़्यादा दूर चला जाऊँगा तब भी आवाज़ इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। एंड प्रॉपर uh, आपको बोके इफेक्ट मिलता है चाहे आप वीडियोस बनाना चाहते हैं चाहे आप स्टिल्स uh, लेना चाहते हैं। सो मेरे पीछे आप प्रॉपर बोके इफेक्ट देख रहे होंगे with all blur background but इसका भी एफ जो है it is from four to five point six so I will be switching over to now Canon fifty M M which is called as prime lens और वो तो पूरी ना हर चीज़ चेंज कर देता है बट उसके भी कुछ ड्रॉबैक्स हैं। So this was fifty five to fifty M M जो कि बैकग्राउंड आपको ब्लर दिखा रहा है और ज़्यादा पीछे भी मैं जा सकता हूँ, आवाज़ फिर भी आपको क्लियर आएगी बट जो व्यू है वो चला जाएगा। And let's switch over to now Canon fifty M M lens. 1855 के टाइम मैं यहाँ पर खड़ा था, लोकेशन अभी भी सेम है बट मैं बहुत ज़्यादा क्रॉप हूँ। एंड टू फिफ्टी एम एम के टाइम मैं यहाँ पर खड़ा था, जो I think इस लोकेशन के लिए भी, इस लेंस के लिए भी it is quite apt. But difference जो है वो आप देख रहे होंगे, इसमें मैं कितना ज़्यादा क्लियर दिख रहा हूँ। I am looking more handsome you know as I feel. मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इसमें ज़्यादा हैंडसम दिख रहा हूँ as compare to 1855 and 55 to fifty M M lens. वो जो बोके इफेक्ट है वो आपको ज़्यादा दिखने वाला है। रीज़न क्या है, मैं बात कर रहा था F four to five point six. So इसका जो एफ है अपर्चर it is 1.8, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा आपको बोके इफेक्ट देता है, जिसकी वजह से आपकी जो वीडियोस हैं बहुत ज़्यादा क्रिस्प एंड क्लियर आपको दिखती हैं। आपकी video for example if you people are watching me तो आपको भी बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही होगी वीडियो। मैं आपको बता दूं कि मैं आपको you know इस time I am not shooting in four K, I am shooting in one zero eight zero P, still the video is very clear और आवाज़ जो है वो I think अच्छी आ रही होगी because of this Boya mic. जितनी ज़्यादा हवा चल रही हो ये इफेक्ट नहीं होता है। एंड इसकी जो लेंथ है वो भी काफ़ी दूर है। अभी मैं अपनी गाड़ी से बहुत ज़्यादा दूर हूँ and I am using that GorillaPod. Again I am using Canon two hundred D mark two, ये मैं आपको बता दूँ। तो थोड़ा और पीछे अगर मैं जाता हूँ तो अभी तक आपको आवाज़ जो है मेरी अच्छी आ रही होगी। बहुत ज़्यादा दूर हूँ मैं और पास आने की कोशिश करूँ तो बोके इफेक्ट जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आता जाएगा। एंड कैनन टू हंड्रेड डी का ये फ़ायदा है कि ये ईज़िली आपको फोकस में ले आता है और बैकग्राउंड आपकी अच्छे से ब्लर कर देता है। So this was Canon fifty M M. अब ड्रॉबैक इसका ये है कि इमेज स्टेबलाइजेशन इसमें नहीं है। आप कहेंगे what is image stabilization? कई बार आप फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं, आपकी फ़ोटोज़ बहुत ज़्यादा शार्प आती हैं, लेकिन इसमें आपको ट्राईपॉड यूज़ करना पड़ेगा वरना शेकी आती है। इमेज स्टेबलाइजेशन इसमें नहीं है। आप you know Vlogging इससे पकड़ के नहीं कर सकते because you have to be very far away from him तो इतना लंबा वाला आपको ट्राईपॉड जो है वो पकड़ना पड़ेगा which is not practically possible और वीडियोस भी आप इसे शूट करना चाहते हैं तो आपको गिम्बल का इस्तेमाल करना पड़ेगा बिकॉज़ ट्राईपॉड पे ये हिल जाता है। अगर आप ट्राईपॉड आगे पीछे मूव करेंगे तो हाँ एक जगह रहेगा तो वीडियोस आपकी अच्छी बनाता है ये। ये इसका ड्रॉबैक है। बाकी इसके फ़ायदे जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। Every guy you know who is a beginner हर कोई चाहता है कि 50 mm जो है वो उसके पास होना चाहिए। और यहीं पर मैं आपको बता दूँ कि 50 mm की जो प्राइस है इट इज़ राउंड अबाउट कई जगह आपको आठ हज़ार का मिल जाता है, कई जगह नाइन थाउज़ेंड कई जगह दस हज़ार का भी मिल जाता है। एंड वेरी सून मैं रिव्यू करने वाला हूँ Canon ten to eighteen mm lens का with focal length F four to five point six which is a perfect vlogging lens. यहाँ पर आप स्पेस देख रहे हैं इतनी पास है you know इतना, और मैं गाड़ी से बहुत ज़्यादा दूर हूँ, लेकिन with ten to eighteen mm मैं गाड़ी के बिल्कुल पास, इनफैक्ट अपने लेंस के बिल्कुल पास रहूँगा और मेरे पास बहुत ज़्यादा फील्ड होगा व्यू का। So this was a comparison video. आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताना एंड uh, अगर कोई क्वेश्चंस हैं आप वो भी कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं। I will be answering every question of yours and being a beginner I want you people कि आप uh, मेरी वीडियोस को लाइक करें and do also subscribe to my channel because केह् होंदा कि कदें कदें बड़ा बुरा फील होंदा कि तुस भी दिक्खने हो ऑन यूट्यूब और इंस्टाग्राम और फेसबुक, बहुत सी दुनिया है, के पायदा के पायदा कोई पता नहीं है, बट then व्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं, सब्सक्राइबर बहुत ज़्यादा हैं, but then that's their luck. <laughs> मैं इसके बारे में कुछ नहीं बोलूँगा, but if you people like my video and subscribe तो फिर थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ऐसा मुझे लगता है। So signing off right now, कोई भी सवाल हो गया कमेंट सेक्शन में आप कर देना एंड अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर।